हेलो दोस्तों, आज फिर से आपका हम स्वागत करते हैं हमारे चैनल पर जिसका नाम है सक्सेस डॉट कॉम। हमारा यही उद्देश्य है कि आपका परीक्षा अच्छा से अच्छा जाए और हमारे टीम का यही उद्देश्य है कि अच्छा से अच्छा कंटेंट हम आपको लाकर दें। आज सुबह में ये वीडियो बनाने का कुछ खास मकसद है कि सुबह में आज हम न्यूज़ देखे कि हमारे जो bpsc के चेयरमैन साहब हैं उन्होंने ट्वीट किया कि जो bpsc का एग्ज़ाम है वो 12 फरवरी को ही होगा, अफवाहों पर ध्यान न दें। तो यानी आप अपना तैयारी को 12 फरवरी मानकर ही, अ, करेंगे और आपके पास ज़्यादा समय है नहीं। तो हम सोचे आपको कि कुछ टॉपिक्स बताते हैं जो आपके परीक्षाओं के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो गए, ठीक है। तो आज जो हम आपको टॉपिक बताएंगे वो टॉपिक जो है वो हिस्ट्री से रिलेटेड होगा, ठीक है। यानी कि इससे आपका क्वेश्चन आना ही आना है। Include Bihar history, include Bihar history, ये दोनों बातों को आप याद रख लेना भाई साहब, क्योंकि bpsc का एग्ज़ाम बिना बिहार को लिए आप नहीं निकाल सकते हो। फिर वही पंचानवे छियानवे पर अटक जाओगे। अगर 100 प्लस या 110 प्लस करना है तो आपको बिहार का हिस्ट्री, बिहार का ज्योग्राफी, बिहार का पॉलिटी, बिहार का करंट अफेयर्स को लेकर चलना होगा, ठीक है। तो आपको कुछ खास हम एरियाज बता रहे हैं हिस्ट्री में, जहाँ से आप अगर फोकस करोगे तो आपका नंबर अच्छा खासा आएगा, क्योंकि लगभग अप्रोक्स 40 के आसपास क्वेश्चन हिस्ट्री और बिहार के हिस्ट्री मिलाकर पूछे जाते हैं, ठीक है। तो हम लोग थोड़ा सा समझते हैं, पहले हम लोग बिहार के हिस्ट्री से क्या क्या एरिया आपको कवर करना है इस चीज़ को आपको हम बता देते हैं। बिहार के हिस्ट्री में पहले आप क्या करना है कि प्राचीन भारत को लेकर, प्राचीन बिहार का इतिहास, जिसमें आपको क्या पढ़ना है, इसमें पढ़ना है, आपको पता है कि सबसे जो प्राचीन राजवंश है बृहद्रथ, उसके बाद क्या पढ़ना है हर्यक, उसके बाद शिशुनाग, शिशुनाग के बाद नंद, नंद के बाद मौर्य। तो ये वंश को आपको एकदम अच्छा से करके रहना है। इससे आपका इतिहास का भी सेक्शन हो जाएगा और बिहार का भी सेक्शन हो जाएगा। जैसे पूछता है मगध पे खासकर जो है आपको सीक्वेंस ज़रूर याद रख लेना कि पहले जो है बृहद्रथ वंश, फिर हर्यक वंश, फिर शिशुनाग वंश, फिर नंद वंश, फिर मौर्य वंश। तो इन वंश के बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है। और साथ ही साथ गुप्त को भी लेके चलना है। तो ये प्राचीन बिहार में आप इसको पढ़ सकते हो, किसी भी सोर्स से आप इसको पढ़ सकते हो। कोशिश रहेगा मेरा कि आपको डे बाय डे आपको कुछ टॉपिक्स बिहार को लेकर, आपके एग्जामिनेशन को लेकर हम भी प्रस्तुत करेंगे, हमारी टीम भी प्रस्तुत करेगी, तो इसको ध्यान रखना है, ठीक है। और फिर आपको आधुनिक बिहार के इतिहास में, आधुनिक बिहार के इतिहास में थोड़ा सा फोकस रहना है, ठीक है। आधुनिक बिहार के इतिहास में थोड़ा फोकस रहना है। जैसे आपको क्या फोकस रहना है कि आपको याद रख लेना, बिहार में किसान आंदोलन, बिहार में जो है किसान आंदोलन, तो बिहार में किसान आंदोलन में आपको क्या करना है, तो बिहार में किसान आंदोलन में आपको चंपारण से शुरू करना है, उसी में राजकुमार शुक्ल को भी पढ़ लेना है, चूँकि उन्हीं के बुलावे पर कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में जो राजकुमार शुक्ल है गांधी जी को बिहार में आने, चंपारण में आने का निमंत्रण देते हैं, तो ये अक्सर परीक्षाओं में पूछ दिए जाते हैं। राजकुमार शुक्ल का थोड़ा सा अच्छा से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि उनका जन्म मुरली भरहुआ में हुआ था, जो पश्चिमी चंपारण में पड़ता है, तो ये सब। और किसान आंदोलन में गांधी जी आते हैं, चंपारण शुरू होता है। चंपारण के बाद आपको याद रख लेना है कि उन्नीस सौ बीस में असहयोग आंदोलन के दौरान दरभंगा में स्वामी विद्यानंद ने भी किसान आंदोलन को आगे बढ़ाया। फिर आपको सहजानंद सरस्वती के बिना ना किसान आंदोलन शुरू होता है और न किसान आंदोलन खत्म होता है, तो स्वामी सहजानंद को भी लाइए, ठीक है। और इनके बारे में आपको हम कुछ फैक्ट लाने का प्रयास करेंगे वीडियो के माध्यम से, तो ये सब याद रख लेना। उनका कौन कौन से दल बनाए, जैसे उन्नीस सौ उनतीस में बिहार प्रांतीय किसान सभा बनाए वो, ये बिल्कुल याद रख लेना है। 1936 में अखिल भारतीय किसान सभा लखनऊ में बनाते हैं, ये सब पर थोड़ा ध्यान देना है। उनकी पत्रिका को भी ध्यान देना है, जिसे हुंकार पत्रिका था। फिर असहयोग आंदोलन में बिहार की भूमिका, किसान सविनय अयोग्य आंदोलन में बिहार की भूमिका, ये सभी जो है भारत छोड़ो आंदोलन में बिहार की भूमिका, उसमें जयप्रकाश नारायण को लेते हुए उनको लोकनायक कहा जाता था, आज़ाद दस्ता के गठन किया उन्होंने। उनका जन्म शताब्दी में हुआ था ग्यारह अक्टूबर 1902 को, तो ये सब याद कर लेना है। फिर आपको उनकी पत्नी को भी, प्रभावती गुप्त को भी पढ़ना है। तो ये सब चीज़ें जो है आपको बिहार के इतिहास के संदर्भ में आपको आपको ज़रूर याद रख लेना है, ठीक है। अब हम लोग थोड़ा सा आगे आते हैं, आपको इधर से हम हिस्ट्री का बात करते हैं। <clears throat> हिस्ट्री में आपको थोड़ा बहुत क्या करना है कि प्राचीन भारत में आपको कौन-कौन सा टॉपिक को तैयार करना है। पहला चीज़ की स्रोत, स्रोत को तैयार करना है। स्रोत में क्या आएगा, स्रोत में आपको आएगा एक तो होते हैं पुरातात्विक स्रोत, जो हम जमीन से खोदकर खुदाई से हम प्राप्त करते हैं, पुरातात्विक स्रोत, इसको पढ़ना है। तो पुरातात्विक स्रोत में आप क्या पढ़ोगे, पुरातात्विक स्रोत में पढ़ोगे सिक्का, अभिलेख, ये सभी जो है आपको पुरातात्विक स्रोत में आते हैं। अक्सर यहाँ से क्वेश्चन पूछ दिए जाते हैं कि सबसे पहला जो है जो है सोना का सिक्का किसने शुरू किया भारत में, तो हिंद वंश शासक। सबसे शुद्ध सोने का सिक्का कुषाण, सबसे ज़्यादा मात्रा में सोने का सिक्का गुप्त शासकों ने शुरू किया। किसने सी, सीसा का सिक्का शुरू किया, ठीक है, सातवाहनों ने कुछ सिक्का का जो सिक्का है वो शुरू किया। तो ये सब जानना होगा आप लोगों को, किस शासक ने सबसे पहले सोने के सिक्के जारी किए थे। एक कुषाण में विम कडफिसेस आते हैं।
तो ये सिक्कों के बारे में आपको पूरा मोटा मोटा मटेरियल याद कर लेना होगा, यही सब। और फिर आपको इसमें अभिलेख आएंगे, तो अभिलेख में होल अभिलेख हो गया, जैसे पुल पुलकेशिन द्वितीय का, जिसको रवि कीर्ति लिखे है, प्रयाग आ, मतलब उसको क्या कह सकते हो, इलाहाबाद स्तंभ लेख या प्रयाग स्तंभ लेख, जिसके लेखक हरिसेन थे, समुद्रगुप्त के बारे में जानकारी मिलती है। अशोक के अभिलेख में जो बिहार में है, जिसे लोरिया नंदगढ़, लोरिया हरिराज, फिर रामपुरवा, ये सब आपको अभिलेख में करके जाना है। ये पुरातात्विक स्रोत हो गया। साहित्यिक स्रोत में भी आपको देखना है, विदेशी जैसे इंडिका मेगास्थनीज जो लिखे, तो बिहार में जो और अदर जो साहित्यिक जो भारत के लेखकों के द्वारा लिखा गया, जैसे मृच्छकटिकम हो गया, बहुत सारे हैं। इस बार जो है किरातुर्जुनीयम के लेखक पूछा था आपसे, भारवी, तो यहाँ से अक्सर क्वेश्चन पूछ दिए जाते हैं, तो स्रोत पर थोड़ा बहुत ध्यान देना है, और जिसमें पुरातात्विक के साथ साथ साहित्यिक स्रोत पर भी ध्यान देना है, ठीक है। अगर उसके बाद अगर आप आओगे तो सैंधव स्थल, सैंधव सभ्यता, तो सैंधव सभ्यता में आपको क्या पढ़ना है, तो सैंधव सभ्यता में पढ़ना है जिससे कालीबंगा, मान लो कि कालीबंगा राजस्थान में है, धौलावीरा गुजरात में है, लोथल गुजरात में है, काठीगढ़ी हरियाणा में है, और यहाँ से क्या क्या पाए गए हैं, ये सब थोड़ा बहुत आपको ध्यान में देना है, कहाँ कौन कहाँ इस स्थिर है, स्थित है, ये सब, ठीक है। तो यहाँ से अक्सर आपको क्वेश्चन आ जाते हैं। उसके बाद क्या याद कर लेना है आपको, सैंधव बौद्ध धर्म, जैन धर्म, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, ठीक है। फिर मौर्य तो आपको बता ही दिए, गुप्त उधर पढ़ना ही है थोड़ा, कनिष्क, कनिष्क, हर्षवर्धन मतलब कुषाण वंश, वर्धन वंश, चूँकि इस बार पूछा कि वर्धन वंश के संस्थापक कौन थे, तो पुष्यभूति वर्धन, ये सभी को थोड़ा बहुत आपको करना है। और दक्षिण भारत के राज्य में अगर आपको आओगे तो दक्षिण भारत के राष्ट्र राज्यों में आपको राष्ट्रकूट, चोल और पल्लव, ये सबको थोड़ा बहुत आप देख लीजिएगा। तो आपको ये मोटा मोटी दक्षिण प्राचीन भारत में आपसे ये क्वेश्चन इस एरिया से पूछे जाते हैं, थोड़ा ध्यान दे देना है, ठीक है। नंबर यहाँ से अच्छा खासा उठ जाता है अगर थोड़ा सा भी आप अच्छा से मन से तैयारी कर दो तो, ठीक है। अब आते हैं हम लोग मध्यकाल में। तो मध्यकाल में आपको क्या करना है, मध्यकाल में, मध्यकाल में आपको याद रखिएगा जो सल्तनत काल था, सल्तनत काल, तो सल्तनत काल जो है वो सबसे पहला गुलाम वंश है। तो गुलाम वंश में ऐबक के बारे में और उसने कौन-कौन से <clears throat> आ, मतलब इमारतों का निर्माण करवाए, जैसे कि कुतुब मीनार हो गया, फिर आपको बहुत सारा चीज़ें हैं उसका निर्माण करवाने का था, तो सभी को आपको याद कर लेना है, ठीक है। फिर इल्तुतमिश के शासनकाल में क्या कौन सा चीज़ें निर्माण हुआ ये सब, ठीक है। बलबन, बलबन का जो सैन्य व्यवस्था था वो सब भी देख लेना है, जैसे दीवान अर्ज क्या था, सैन्य विभाग था, उसने कौन सा वास्तुकला का निर्माण करवाया, तो ये सब आपको देख लेना है सल्तनत काल में। फिर आपको अलाउद्दीन खिलजी के बारे में विशेष रूप से देख लेना है, फिरोज तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, ये सब देख लेना है, ठीक है।
और उसके बाद मुगल काल, मुगल काल, तो मुगल काल में जो महत्वपूर्ण जो शासक हैं, आपको पहले अगर शुरू किया जाए तो पहले बाबर आ जाएंगे। बाबर के बारे में थोड़ा बहुत जो शुरुआती दौर के शासक रहे उत्तर मुगल काल के पहले वाला, तो जैसे आपको बाबर हो गया, हुमायूं हो गया, अकबर हो गया, जहांगीर हो गया, शाहजहाँ हो गया, औरंगजेब हो गया, तो ये सब के बारे में और इनके द्वारा जो जो चीज़ें निर्माण की गई थी, इनके दरबार में कौन संगीतकार, कौन इनके दरबार में चित्रकार, ये सब देख लेना है। कौन, अ, अस-, अ, ब-, कौन, अ, मतलब इमारत किसने बनवाया, ये सब थोड़ा मोड़ा देख लेना है। तो ये थोड़ा कठिन है, लेकिन अगर आप लगोगे तो चार से पाँच दिन में ये टॉपिक आपका कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आपको जो है आधुनिक भारत में अगर आप बात करते हो, आधुनिक भारत के इतिहास में अगर बात करते हैं आप, तो याद रख लेना आपको जो टॉपिक बता रहे हैं उस पर फोकस रहिएगा। पहला याद रखिएगा कि सामाजिक धार्मिक, सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन, सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन, ये बिल्कुल याद रखिएगा। जो दूसरा है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को देख लेना है, ठीक है। तीसरा नंबर जो है वो आपको क्या, Bengal, very very important, Bengal और मराठा, नवीन राज्यों में बंगाल और मराठा को जरूर करना है, क्योंकि यहाँ से आपको क्वेश्चन रेगुलर पूछता है, बंगाल खासकर, और मराठा में शिवाजी का एरिया, शिवाजी का, अ, मतलब कार्यकाल कब था, शिवाजी के प्रशासनिक एरिया क्या थे, ये सब जो है चौथ मतलब कर, जितना भी प्रकार इससे आप पढ़ो तो ऐसा नहीं पढ़ना कि बस उठा के एक बार रट लेना फैक्ट, नहीं, थोड़ा सा मन से, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछता है। सीडीपीओ में पूछा था कि बंगाल, बिहार जो है बंगाल के अधीन कब गया था, सत्रह सौ तैंतीस में, तो थोड़ा सा अच्छा से पढ़िएगा जो एरिया को हम बता रहे हैं, भले दो तीन दिन का समय लगे आपको, लेकिन ये एरिया से आपको क्वेश्चन आएंगे। चौथा नंबर पे याद रखिएगा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है पत्र पत्रिका, पत्र पत्रिका, ठीक है, ठीक है। और आपको याद रख लेना है जो और इम्पोर्टेंट जो है किसान आंदोलन, किसान आंदोलन, किसान आंदोलन। अक्सर जो यहाँ से क्वेश्चन आपको पूछते, पूछे जाते हैं, जनजातीय आंदोलन जैसे संथाल, सिद्धू कानू मुंडा, बिरसा मुंडा, ये सब आपको याद कर लेना है, जनजातीय आंदोलन, ठीक है। और सातवें नंबर पे गवर्नर जनरल, इस बार भी पूछा था, कि जो है सिंध का बिल है, सिंध का बिल है तो एलनबरो के समय हुआ था, ये सब याद था, लेकिन पूछ दिया था उसमें किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाया था, नेपियर। तो अच्छा से ये नहीं कि बस दो चार दस हर एक गवर्नर से फैक्ट पढ़ लिए, नहीं, bpsc एग्जाम देने जा रहे हो, थोड़ा फोकस रहिएगा। आठवां नंबर पे कांग्रेस, कांग्रेस का स्थापना कब हुआ, कौन कांग्रेस का सम्मेलन क्या हुआ, कुछ इंपॉर्टेंट बातें। और जो नौवां नंबर पे है, और कांग्रेस के पूर्व संगठन, ठीक है, कांग्रेस के पहले जो संगठन थे, कांग्रेस के पूर्व संगठन, जैसे आपको चार पांच जैसे आपको याद रख लेना, जैसे पूछता है पूना सार्वजनिक सभा 1870 में गोविंद रानाडे, फिर आपको बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन, फिरोज शाह मेहता, तैयब जी, बदरुद्दीन तैयब जी, तैलंग, तो ये सब कांग्रेस के पूर्व संगठन को याद रख लेना है। नरम दल, मुस्लिम लीग को थोड़ा बहुत, मुस्लिम लीग कि मुस्लिम लीग का स्थापना किसने किया, मतलब सलीमुल्लाह, प्रथम अध्यक्ष कौन थे, आगा खान तृतीय, और मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुआ, 1906, ठीक है। और नरम दल गरम दल, एक नरम दल होंगे तो अंग्रेजों से विनम्र निवेदन करके विकास की बात को करेंगे, और गरम दल वाले उठा पटक के बात करेंगे कि अंग्रेजों को बिना पटके हुए कुछ नहीं होने वाला। तो एक गरम दल और नरम दल वाले को अच्छा से, और राष्ट्रीय क्रांतिकारी गतिविधियां, राष्ट्रीय क्रांतिकारी गतिविधियां जैसे भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, चंद्रशेखर आजाद, अच्छा से काकोरी ट्रेन डकैती भी हुआ था 9 अगस्त 1925 को। हिंदुस्तान <clears throat> क्या है, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, आपको Hindustan socialist republican association, Kakori कांड, आपको भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु बम मारे भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त केंद्रीय असेंबली पर, वो वाला, ये सभी आपको अच्छा से करिएगा। सूर्य सेन चटगांव वाले, ठीक है, चट चटगांव वाले, जो चटगांव में जो ये हुआ था, कांड हुआ था। आगे जो है, और गांधीवादी आंदोलन, गांधीवादी या गांधी युग या गांधीवादी आंदोलन, जितना भी गांधी जी है, गांधी जी का आंदोलन, तो ये जो है आपका जो फैक्ट है ना, इसी फैक्ट के इर्द गिर्द आपका पूरा, ज़्यादा इस आधुनिक भारत में ही रहिएगा, यहाँ से 15 से 20 क्वेश्चन इस एरिया से आ जाते हैं। यानी इतिहास में जितने एरिया बताए हैं आपको बिहार और भारत के इतिहास में, आपको 40 नंबर ये अगर एरिया को पढ़कर जाओगे तो 40 नंबर का गारंटी है कि आपको इस एरिया से जो जो टॉपिक बताए हैं इस एरिया से आपको 40 से 45 क्वेश्चन में आप अगर अच्छा से पढ़कर जाओगे तो 38 नंबर आपका कहीं नहीं गया है, ठीक है। तो इसको एकदम से टॉपिक को अगर आप करने का प्रयास करोगे तो आपको बहुत फ़ायदा रहेगा। 40 नंबर आपको ये 38 नंबर दिला देगा। तो भाइयों प्लीज़ फोकस इस टॉपिक पर रहना, ठीक है। ऐसे ही कुछ कुछ टॉपिक आपको बीच बीच में हम लाते रहेंगे और जो आपके परीक्षाओं के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो चलिए हम फिर से हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। आज ही के दिन हम एक और वीडियो बनाने वाले हैं हम लोग, जो हम डालेंगे, अपलोड करेंगे। लेकिन इस चीज़ को आप याद रखना कि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जो आपको करके जाना है हर हाल में, चाहे तीन दिन लगे चार दिन लगे। चलो मिलते हैं फिर।